दोस्तों, bihar में bihar vikas mitra का जो बहाली है निकाली गई है। इसके लिए अगर आपकी न्यूनतम योग्यता केवल पाँचवीं पास भी है फिर भी आप आवेदन कर सकते हैं, और अगर आपकी योग्यता उससे अधिक है फिर भी आप आवेदन कर सकते हैं। इस पद के लिए किसी भी प्रकार से आपको फ़ी नहीं लिया जाता और कोई आवेदन शुल्क भी नहीं है और कोई एग्ज़ाम भी नहीं ली जाएगी। ये जो बहाली है सीधी बहाली निकाली गई है, जिसके लिए फुल नोटिफिकेशन रिलीज कर दी गई कि vikasmitra का जो नियोजन होगा, जिसके लिए किस प्रकार की कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, ये बहाली के लिए कब से कब तक आप आवेदन करेंगे, कब आपका मेधा सूची आएगी, ये सारी जानकारी बताई गई है और साथ ही क्या-क्या दस्तावेजें लगेंगे वो पूरी जानकारी आपको बताई जाएगी इस video में। सारी जानकारी online update S T M dot in के Website पे उपलब्ध करा दी गई, तो आप आकर सारी जानकारी यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। आप मोबाइल लैपटॉप में जो भी ब्राउजर है उसमें ओपन करें, सर्च करें online update S T M dot in और लेटेस्ट अपडेट और लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में देखेंगे bihar vikas mitra bahali के बारे में एक डिटेल में आर्टिकल मिलेगा, जिस पे क्लिक करेंगे और सारी जानकारी को आप आकर रीड कर पाएंगे। यहाँ पे नीचे आएंगे तो समझ में आ जाएगा कि bihar vikas mitra क्या है, इसका क्या काम करना होता है और साथ ही इसका क्या इम्पोर्टेंट डेट है। इसका जो विज्ञापन है आज के डेट में रिलीज की गई है और आवेदन की जो प्रक्रिया है आज से शुरू हुई है और 8 सितंबर तक रखा गया है। इसी बीच आपको आवेदन करना होगा। जो भी कैंडिडेट इसमें आवेदन करेंगे उनका एक मेधा सूची तैयार किया जाएगा जो कि 12 सितंबर 2022 को वो जारी की जाएगी। उसके बाद आपका अंतिम मेधा सूची एक और आएगी जो कि 12/10/2022 को आने वाली है। किन्हीं को आपत्ति कुछ लगता है कि इस मेधा सूची में आपत्ति करना है तो 15/9 से लेकर 24/9 तक आप आवेदन कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको नियोजन जो होगा, जब ज्वाइनिंग होगा, शपथ ग्रहण होगा, वो 27/10/2022 को रखा गया है। अब सारी जानकारी अगर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए पढ़ना चाहते हैं तो इम्पोर्टेंट लिंक वाले सेक्शन में आएंगे और यहीं पे आपको नोटिफिकेशन का जो लिंक दिया गया, आप जिस पे क्लिक करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आपके सामने डाउनलोड होकर आएगा, जिस नोटिफिकेशन में पूरी जानकारी बताई गई है, आप पूरी जानकारी पढ़ सकते हैं। क्लियर लिखा हुआ है कि vikas mitra नियोजन हेतु अल्पकालीन सूचना जारी किया गया है। ये जो सूचना है सदर अनुमंडल गया की ओर से निकाली गई है। विभिन्न पंचायतों एवं शहरी क्षेत्रों में vikas mitra के जो भी रिक्त सीटें थे जिस पे बहाली निकाली गई, जो कि संविदा पे ये रहने वाली है। आपको बता दें ये जो बहाली के जो भी डेट है हमने पहले भी क्लियर किया कि कब आपका क्या होगा वो देख सकते हैं। साथ ही ये देख सकते हैं कि ये जो बहाली है कहाँ कहाँ के लिए निकाली गई है उसकी पूरी जानकारी यहाँ बताई गई कि रिक्तियों का विवरण आप देख सकते हैं, जहाँ पे आपका जो भी प्रखंड होगा उसका नाम देखने को मिलेगा, साथ ही जो भी आपका पंचायत या वार्ड होगा उसका नाम देखने को मिलेगा और यहाँ पे जाति बहुलता भी आपको देखने को मिलेगा और साथ ही आरक्षण कोटि महिला का है या पुरुष का या सामान्य का है वो भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आकर ये आपको चेक करना होगा कि किस किस प्रखंड में ये बहाली को कंडक्ट कराई गई है। नीचे जब आप आएंगे यहाँ पे चयन हेतु अर्हता रखा गया कि किस प्रकार के लोग इस बहाली के लिए आवेदन कर पाएंगे, वो आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। देखिए, आवेदन एवं आवेदिका की जो न्यूनतम योग्यता होगी मैट्रिक या समकक्ष होगी, फिर भी आवेदन कर सकते हैं। मैट्रिक में सर्वाधिक अंक प्राप्त करने वाले जो भी अभ्यर्थी होंगे जिनका चयन सूची तैयार किया जाएगा तो प्राथमिकता उनको दिया जाएगा। अगर कोई कैंडिडेट मैट्रिक पास नहीं है, पाँचवीं पास है, यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि मैट्रिक पास अभ्यर्थी नहीं रहने पर नॉन मैट्रिक या जो नौवीं पास है, आठवीं पास है, सातवीं पास है, छठी पास है एवं पाँचवीं पास है, वो भी इसमें भाग ले सकते हैं, उनको भी मौका मिल सकता है। लेकिन अगर उस कंडीशन में जो हायर एजुकेशन वाले कैंडिडेट आवेदन करेंगे तो वहाँ पे प्राथमिकता पहले उनको दिया जाएगा, क्योंकि इसमें एग्जाम नहीं लिया जा रहा है, आपका मेरिट पे ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। एक बात और लिखा गया है कि महिलाओं का शैक्षणिक योग्यता नहीं मिलने पर साक्षर रहने पर भी चयन किया जा सकता है, बशर्ते बताया गया कि अक्षर अक्षर का जो भी आपका स्वयं सहायता समूह होता है, जिससे अगर जो महिलाएं जुड़ी हुई है वही महिलाओं को इसमें मौका मिलेगा। उसके अलावा भी पूरी जानकारी बताई गई कि ये जो बहाली निकाली गई जिस पंचायत, जिस प्रखंड और जिस वार्ड के लिए निकाला गया वहीं के लोग आवेदन करेंगे। जैसा ये जो नोटिफिकेशन है फिलहाल हमने आपको ऊपर में भी क्लियर किया कि सदर अनुमंडल गया से निकाला गया, तो यहाँ का जो भी कैंडिडेट है जो कि आप देखेंगे आपके प्रखंड और आपका वार्ड या आपका पंचायत का नाम है तो आप आवेदन करेंगे। और उसके बाद कैसे आपका चयन किया जाएगा जिसके बारे में भी बताई गई है। इसके लिए सबसे पहले आपको ऑफलाइन आवेदन करना होगा। जो भी आवेदक होंगे या आवेदिका होंगे वो आवेदन फॉर्म उनको जो मिलेगा, इनके जो Website है जहाँ पे भी हमने लिंक दिया लेकिन फॉर्म को उपलब्ध नहीं कराया गया इनका ऑफिशियल Website पे, इसलिए यहाँ से आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। नोटिफिकेशन में क्लियर मेंशन कर दिया गया है कि अब आपको नोटिफिकेशन या इसका जो फॉर्म आपको डाउनलोड करना होगा, इसका जो भी नगर निगम या नगर परिषद या नगर पंचायत में इनका जो भी ऑफिस है जहाँ पे जाकर इस फॉर्म को आपको लेना होगा और साथ ही वहीं पे इस फॉर्म को भरकर आपको जमा करना है, जिसका स्थान बताया गया फॉर्म लेने का और जमा करने का। प्रखंड विकास पदाधिकारी कार्यालय, शहरी क्षेत्र के कार्यपालक पदाधिकारी, नगर निगम गया, नगर परिषद बोध गया के कार्यालय से इस फॉर्म को आप प्राप्त कर सकते हैं। आवेदक के साथ जो भी आवेदन करेंगे, जो भी फॉर्म मिलेगा उसके साथ ये कुछ कागजात है जो कि आपको लगाने पड़ेंगे, जैसे मैट्रिक का जो भी अगर आपने अप्लाई किया है, जैसे अगर आपकी जो भी योग्यता न्यूनतम होगी वही योग्यता का सर्टिफिकेट लगाना जिस पे आपका सिग्नेचर होना ज़रूरी है। साथ ही आपका जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए जो कि आरटीपीएस द्वारा निर्गत होना चाहिए, अस्थायी निवास प्रमाण पत्र होगा। उसके अलावा यहाँ पे प्रखंड पंचायत वार्ड में जो भी महादलित जाति के बहुलता पूर्व से निर्धारण है उनको भी यहाँ पे बताया गया कि आप लगा सकते हैं। तो इस प्रकार इस बहाली में आप भाग ले सकते हैं, जिसकी पूरी जानकारी हमने आपको बताया। फिर भी कोई डाउट है तो एक बार आकर इस Website पर सारी जानकारी को आप एक बार रीड करिए और नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके सारी जानकारी को आप रीड करिए, जहाँ पे आपको सारी जानकारी उपलब्ध करा दी गई है। फिर भी कोई डाउट है कमेंट करके पूछ सकते हैं। ऐसे ही अपडेट से जुड़ी सारी अपडेट से जुड़ी पाने के लिए आप Telegram Group से ज्वाइन हो जाइए, जहाँ भी आपको हर एक छोटी बड़ी अपडेट आपको मिलती रहेगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।